कैसे बदल रही है आयोध्या और उस पर चर्चा के लिए हमारे साथ दो विशेश महमान हैं जोरदार तालियों के साथ स्वागत कीजिए महंत राजुदास जी का हनुमान गड़ी के महंत हैं जोरदार तालियों के साथ स्वागत सतेंद्र दास जी का मुख्य पुजारी श्री मंदिर उससे भी उचा हो और आज 500 साल बाद संत समाज द्वारा देखा गया वो सपना मूर्थ रूप ले चुका है क्या भावनाएं हैं पहले तो आस्था जी आपकी आपके पूरे टीम के लिए मंगल कामना आपने सही कहा स्री हर्माजी महराज राजाक रूप में यहां विराजमान में कहा जाता राम दुवारे तुम रखवारे हो तो नाग्या बिन पैसा रे स्वामी प्रसाद मौरिया वाला पैसा नहीं कि वो भी बक्त बक्त पर लोग अपने आपको बदल देते हैं जिस प्रकार से लंबी लड संगर्स के बाद एक दो दिन नहीं हुआ यहां तो व्यक्ति तीन दिन अपने विचार बदल देते हैं पांच दिन में अपना मता देकार परिबर्तन कर देता है पांच साल में सरकार बदल देती लेकिन पांसो बर्स हमारे पूरवजों ने जो त्याग किया तपस्या क्या स इसमें कोट का देश इसमें फलाने का क्या योगदान भारत की कनकन में ब्याप्त पारब्रम परमात्मा भगवान स्री राम की आस्था विश्वास समर्पन त्याग हर जन के मन में भाव तो हर व्यक्ति का कुशन कुश इसमें योगदान है और हरमान जी तो राम रश्या है और हनमान जी महाराज सदेव भगवान राम के चरुण में बैठे रहते हैं और हनमान गड़ी में राजा कुरुप में विराजमान है कहा जाता है कि बिना हनमान जी के अनुमत के राम जी तक पहुँचना संभव नहीं है बिल्कुल राज़दास जी और आपने संकल्प भी लिया था वह संकल्प में आपको याद दिलाओंगी लेकिन उससे पहले सतेंद्र दास जी की भावनाओं का भी जानना बहुत जरूरी है सतेंद्र दास जी 31 साल से आप प्राम जला की सेवा कर रहे हैं आपने उन्हें टेंट में भी देखा आप उन्हें अस्थाई मंदिर में भी देख रहे हैं और अब स्थाई मंदिर भी बन करके तयार है क्या भावनाएं हैं आपकी देखे बगवान स्री राम रमन्ते जोगिनों जस्मी नित्यानन्दे चिदाद मनी इतिराम परेनासुप परवर्मावेधियते परवर्म परमातिमा ही मानों के रूप में इस अजोध्या में परगट हुए और परगट होने के बाद जो उनके मर्यादा रही वो अपने मर्यादा के साथ चलते रहे इसलिए गोधुज धेन देव हितिकारी किर्पासिंद मानस तनधारी वगवान राम परवर्म परमातिमा है और यह भी है तीनों लोग के मालिक है राम राज बैठे त्रै लोका हरसिद भई गए सबसोका आज जो रामलला अस्थाई मंदिर में राजमान है पहले उस विबादित धांचा में रहे फिर उसके बाद तिरपाल में 28 बरस तक उनकी पूजा होई और बड़ी समयस्यां रही उस समय क्योंकि उस समय जो रिशीवर रहे और रिशीवर कोई भी मांग कि जा जा तो कहें कोट से होगा इसलिए कोट बिल्कुल सतिंद जी बहुत सारी मुश्किले थी और हमें तो यह भी पता लगा कि जिस वक्तेंट में थे रामलला साल में बस एक ही बार भुकतान आप लोगों को मिलता था जिसमें आपको पूजा की सामगरी प्रसाद पोशाक यह सब कुछ मैनेज करना होता था कितना मुश्किल दौर था देखें उस समय हम अंध्याबग रहे हमें सरकार्स पैसा मिलता रहा इसलिए वहां किसी परकार के कोई पूजा अर्चना भोग राग में कोई कमी नहीं होई जद्द भी रिसीवर के माधम से सदा कटवती किया जाता था जब भी कोई मांग करते थे कि भगवान के लिए यह चाहिए और उनके बस में यह साल में एक ही बार बस बनाने के लिए पैसे मिलते थे और वही पूरे बरसे तक भगवान राम को मजबूरन हमको पहराना पढ़ता था और इस परकार की समयश्या रही और बहुत दैनी समस्या रही प्रकित का पर्कोँच बर्सा हो गरमी हो ठंडी हो हर परकार का परभाव वहां पढ़ता था लेकिन विवस हो करके उसे साहना पढ़ता था कोई साधन नहीं क्योंकि रिसीवर जिसके जो जिम्मेदारी रहे हैं उनको 21 सरकार की पाथ़ा नहीं देना पढ गई है क्योंकि आज वर्तमान में ही एक नया इतिहास लिखने की तैयारी आयोध्या कर रही है राजुदाजी आपने संकल्प लिया था कि आयोध्या काशी और मतुरा में जब तक मंदिर नहीं बन जाता आप जूते नहीं पहनेंगे बहुत-बहुत साधुबाद आपको आपने यह बहुत वर्स पहले हमारी आपकी चर्चा हुई थी आज नहीं जब डे टूडे सुनवाई के लिए हम लोग मांग कर रहे थे सभी संत महत्मा रोज कोई बुलाता नहीं फिर भी हम लोग करपाटर बेतने सांने रोज डटे रहते थे अब भी नहीं बूलाती थी फिर वीन लोग डटे रहते हैं दे डेट दे सुनवाई हो जब डे ट Gör dura सुनवाई हो गात मुझको न्याइए मिलेगा हम लोगada आ बहुति अंहीं जब तक कॉरा अधरा का सी भब और संपन्न हो चुका है अब तो तदकाल में देखे दो-तीन दिन से और भी नया मामला आ गया कि इलाहवाद खंडपीट ने आदेश दिया पारवर्म प्रमात्व भगवान सरक्रश्न की जन्मभूमी को लेकर सुप्रीम कोट ने जब वो सुप्रीम कोट भगे सुप्रीम रड़ाइब मंद्र भी कहीं और मंज्जिद भी और बनाया सकता लेकिन किसी की जन्मभूमी में परिवर्टन नहीं किया सकता है यह अभी महराईग inert कि अपने चर्चा किया कि आप समझ सकते हो महराजीए वहाँ पूजा करे हमारे सनातन में बेवस्ता है हम है ज उसको धुल कर फिर भोग लगाते थे फिर रख देते थे आपने कहा कि वस्त्र बड़े दुरभाग की बात है डिमोक्रेसी में लोगतांत्रिक ब्यवस्ता में अध्या में जहां साधू संती ही हैं बाकी कोई नहीं है मंदिर की स्थिति क्या थी आपको पता है जैसे महाराजी ने कहा साल में एक वार ठाकुर्जी को बस्तर मिलता था टेंट फटे हुए थे नो वर्स सुप्रीम कोट में लग गया मुकदमा लड़कर इंतजार करते नोवर सवाद सुप्रीम कोट ने आदेश दिया कि हां टेंट फटा है महाराजी ने कहा आए चेंट फटा है उससे ब भगवान ने पीडा झेली है तो आज घर्व की बात है आज सनातनियों के लिए रामभक्तों के लिए देश के हर वेक्ति के लिए लेकिन राजुगास जी आप आप जिस दौर की बात कर रहे हैं कुछ भी लाग लपेट ना करते हुए सीधे बात कर लेते हैं कॉंग्रेस बात आल मुर्ती हटाओ माराजी प्रतक्ष उदारन इनके पुछ गुरुजी अब रामदाजी महाराज थे वह मुझूद थे साते अंद्रदाजी देखिए गांगरेस जो इस प्रकार से काती है वो सब जूट है उसने कभी भी भगवान राम के इसे मंदिर का निस्तारन हो ऐसा कभी सतार में रहते हुए नहीं किया जड़ा सी सोची होते ही तो जो कार आज हुआ कभी न हो गया होता और भगवान को इस परकार से 28 बर्ट तरिपाल में और रहना पड़ता है इसा नहीं होता लेकिन सरकार जो अपनी दलील को यह देती है ताला खोलने का किसी परकार का व राजुदास जी मुख्य मंत्री योगी आधितनातनिक बात कही थी मैं चाहूंगी कि मैं उनकी बात आपके सामने रख देती हूं उन्होंने कहा था कि अगर कॉंग्रस की सरकार होती तो राम मंदिर कभी नहीं बनता यह तुम्हें कहने जा रहा था इसलिए मैंने उगली उ रहता है उनकी यह मान सिकता यह कहते थे कि रामकाल प्रिक यह कहते थे को बाबरी मस्जिद बनना चाहिए अभी ततकाल की वीडियो वायरल हो रहा था कमलांजी का वो का रहे थे आप कांग्रेस को बोट करिए ऐध्या में बाबरी मजिद का पुना निर्बान करेंगा धार का 370 और 35 को बाहल करेंगे उनकी मान सिकता के बारे माँ बात करें बरें दुर्बान ने तो उन्होंने तो हनुमान मंदिर बनवाया है चंदवाड़ा में ने ने अरे वो सुद्रूर्ण